नमस्का दोस्तों, मैंने वादा किया था कि जब किसान अंदोलन का पूरा भाणा फूट जाएगा, जैसे शाहिन बाग का फूटा था, तो मैं आप लोगों से इस बारे में बात करूँ क्यूंकि इन पिछले 10-12 दिनों में जिस तरह की emotional mental lynching, online lynching मैंने फेस की है, रेव death threats मैंने फेस किया है, तो ये मेरा हक बनता है, कि मैं इस देश ते कुछ सवाल करूँ, अब जब प्रदान मंतरी जी ने किसी आशंका की कोई गुंजाईश ही नहीं छोडी है, तो ये बात तो जाहिर है कि ये politically motivated था, ये पुरान दोलन, और कही न कहीं इसमें आतंकियों मैं भी हिस्सा लेना शुरू करती है लेकि मैं पंजाब में रही हूँ, मैं पड़ी हूँ, मैं बड़ी हूई हूँ, मैं स्कूलिंग मैंने वहां की है आपनी, और मैं जानती हूँ 99.9% जो पंजाब के लोग है, वो खालिस्तान नहीं चाहते हैं, वो देश का टुकडा नह से हिमाचल सा बुनका है, तो उनको छोटा सा टुकडा नहीं चाहिए, वो देश प्रेमी है सब, लेकिन मैं उनसे पूछना चाती हूँ, देश वासियों से, मुझे आतंकियों से शिकायत नहीं है, मुझे जो इस देश को तोड़ना चाते हैं, मैं उनकी भावनाए मैं समझ लेकिन जो मासूम लोग हैं, वो कैसे इन लोगों को अपने आपको उंगलियों पे नचाने देते हैं, हर आए देन, जैसे शाहिन बाग मिदादी जी वो पढ़ नहीं सकती, कुछ नहीं, लेकिन फिर भी अपनी नागरिता बचाने के लिए अंदूलन कर रही है, एक पंजा लेकियों के लिए इन विदेशी शक्तियों के लिए, मुझे आप लोगों से शिकायत है, और मुझे ये शिकायत है कि मुझे हर दिन अपनी इंटेंशन बतानी पड़ती है, कि जब कोई देशबक्त इंसान को इतनी चीजे उनको क्लारिफाय करनी पर ये लोग दिल जी पुछे ना ये कौन से नीते कर रहे है, जहन,